दोस्तों नमस्कार, मैं संजय मग्गू और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। वर्चस्व की लड़ाई, चाहे वो सत्ता का संघर्ष हो और चाहे सामाजिक संगठनों में, धार्मिक संगठनों में खुद को प्रूव करना हो, खुद को साबित करना हो और खुद को आगे रखना हो, इस सबको माना जाता है वर्चस्व की लड़ाई। यानी कि किसी भी तरह से येन केन प्रकरण अपनी ताकत, अपनी सत्ता, अपनी शक्ति, उसका प्रदर्शन करना और तय ये करना कि किसी भी तरह से वो काबिज रहे, किसी भी तरह से वो बढ़ती रहे और किसी भी तरह से उनका प्रभाव कम ना हो। इसके लिए व्यक्ति कोई भी हो वो सब कुछ करता है, षड्यंत्र भी करता है, साजिश भी करता है अपने लोगों से उसके लिए, चाहे आज का तो युग डिजिटल मीडिया का है, सोशल मीडिया का है, उसका तमाम संसाधनों का इस्तेमाल भी करता है। और वर्चस्व की लड़ाई के अंदर व्यक्ति कई बार वो सब भी करता है जो वाजिब नहीं होता और या फिर उसके पीछे भी कोई कॉन्सिक्वेंसी होती है। आपसे सारी बात का जिक्र इसलिए कर रहा हूं कि आजकल वर्चस्व की लड़ाई चल रही है अखिल भारतीय बिश्नोई महासभा के अंदर, और अखिल भारतीय बिश्नोई महासभा के दो बड़े दिग्गज, एक Devendra Bidhiya जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं अखिल भारतीय बिश्नोई महासभा के, जिनको टर्मिनेट किया, निलंबित किया, जिनको हटाया उनके पद से kuldeepbishnoi ने। kuldeepbishnoi संरक्षक जो थे अखिल भारतीय बिश्नोई सभा के, राष्ट्रीय बिश्नोई सभा के, महासभा के, और उनको हटाया Devendra Bidhiya ने। मैं इसलिए कह रहा था कि वर्चस्व की लड़ाई के अंदर ये सब कुछ हुआ करता है और अब इससे एक कदम और आगे बढ़ा है। अगला कदम क्या हुआ है कि अब सोशल मीडिया पर पिक्चर्स, फोटोज वायरल हो रहे हैं। सोशल मीडिया पर फोटो वायरल हो रहे हैं, कुछ वीडियो वायरल हो रही हैं और उसके अंदर वो वीडियो पहले वायरल हुई Devendra Bidhiya की, जो अध्यक्ष हैं, राष्ट्रीय अध्यक्ष बिश्नोई महासभा के, अखिल भारतीय बिश्नोई सभा के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं Devendra Bidhiya, जिनको kuldeepbishnoi का दावा था हटा दिया गया। उनकी फोटो वायरल हुई ट्वीट पर, जो आजकल एक्स बन चुका है, एक्स पर पोस्ट वायरल हुई और पोस्ट वायरल करने वाले हैं कैलाश बिश्नोई। कैलाश बिश्नोई ने जो वो पोस्ट वायरल की है सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर, उसमें मोबाइल हाथ में है Devendra Bidhiya के और उसके साथ में उनके पास में एक शराब की बोतल रखी है और दो ग्लास रखे दिखाई दे रहे हैं। उस फोटो के अंदर ग्लास भी दिखाई दे रहे हैं, शराब की बोतल भी दिखाई दे रही है और उसके साथ में बोल रहे हैं जो कैलाश बिश्नोई हैं और सोशल मीडिया पोस्ट पर कर रहे हैं, जब एक्स पर डाली है पोस्ट, उन्होंने फोटो शेयर की है, तो उसमें लिख रहे हैं कि देवेंद्र जी आपसे ये उम्मीद नहीं थी, ये बहुत निंदनीय है। ये एक्स पर जो पोस्ट वायरल हुई, फोटो जो वायरल हुई Devendra Bidhiya की, ये तब हुई जब kuldeepbishnoi को एक जो बीकानेर के अंदर जो सभा हुई मुक्ति धाम में, और वहां पर kuldeepbishnoi को राष्ट्रीय जो संरक्षक हैं, संरक्षक के पद से हटाने का, उनसे बिश्नोई रत्न वापस लेने का, चौधरी भजनलाल के परिवार की दखलंदाजी खत्म करने का, इनके सहित 5 प्रस्ताव पारित हुए। उसके बाद में ये पोस्ट वायरल हुई Devendra Bidhiya की, जिसके अंदर मैंने आपको बताया, आप देख भी सकते हैं। Devendra Bidhiya की ये जो पोस्ट वायरल हुई है सोशल मीडिया एक्स पर, उसके कुछ समय बाद एक और पोस्ट वायरल हुई, और वो पोस्ट वायरल हुई चेतन बिश्नोई, चैतन्य बिश्नोई, kuldeepbishnoi के बेटे, kuldeepbishnoi के छोटे बेटे हैं चैतन्य बिश्नोई, और उसके अंदर जो वहां पोस्ट वायरल हुई उसके अंदर चैतन्य बिश्नोई बियर की ग्लास के साथ में बैठे हुए हैं, बियर का ग्लास है उनके पास में। यानी कि जो मैं कह रहा था कि वर्चस्व की लड़ाई के लिए सब कुछ किया जाता है। अब ये फोटो दोनों जो वायरल हुई, ये एडिट की गई हैं या ये फोटो सही हैं, हम इनकी किसी की पुष्टि नहीं करते। इन फोटोज के पीछे कोई षड्यंत्र है, कोई साजिश है, या किसी ने इसको, जो आजकल सोशल मीडिया पे खासकर चलता है कि एडिटिंग पोस्ट करके डाल देना, वो सब है। लेकिन वर्चस्व की लड़ाई जब चलती है और जब वो वर्चस्व की लड़ाई जब शिखर तक पहुंचती है, यानी कि अपने सोपान पर होती है, तो उसके अंदर ये सब कुछ चला करता है। आपको बताता चलूं कि चैतन्य बिश्नोई kuldeepbishnoi के बेटे हैं। एक साल पहले इनकी सगाई शादी हुई थी। चैतन्य बिश्नोई की सगाई हुई सृष्टि अरोड़ा के साथ में, और जब चैतन्य बिश्नोई की सगाई हुई तो उसी समय से और अब तक kuldeepbishnoi पर बिश्नोई महासभा और बिश्नोई समाज के लोग ये बात कहते रहे हैं कि उन्होंने दूसरे संप्रदाय, दूसरे समाज, दूसरे धर्म में शादी कर ली, इसलिए उनको बिश्नोई रत्न होने का, बिश्नोई समाज का पुरोधा होने का कोई अधिकार नहीं है। तमाम जगह पर इस बात को चलाया गया। और अब चैतन्य, उन्हीं चैतन्य बिश्नोई का जो मैं बता रहा हूं आपको, जिसके हम पुष्टि नहीं कर रहे कि एडिटिंग क्या हुआ है और या ये सच्चाई है इसके अंदर, या तो चैतन्य बिश्नोई जाने और या ये पोस्ट डालने वाले जाने। ये बिश्नोई महासभा के जो वर्चस्व की लड़ाई है, जो अस्तित्व की लड़ाई है, इससे आज बिश्नोई समाज भी काफी आहत है। मैंने आपको एक वीडियो कल आपके साथ शेयर किया था, आप जाकर देख सकते हैं कि बिश्नोई पंथ, बिश्नोई समाज एक ऐसा पंथ है जो कि सृष्टि के अंदर किस प्रकार से वनस्पति से, जीवों से, प्रकृति से और वन्य प्राणियों से प्रेम करना है, उनकी रक्षा करनी है, उनकी रक्षा के लिए सर्वस्व अपना न्यौछावर तक कर देना है, वो सिखाता है।
गुरु जम्बेश्वर जो भगवान विष्णु के अवतार माने गए हैं, जिन्हें कहा गया है कि भगवान विष्णु के अवतार हैं गुरु जम्बेश्वर, उनके द्वारा चलाया गया ये पंथ, उनके द्वारा चलाया गया ये समाज, और जब इसके अंदर वर्चस्व की लड़ाई के अंदर दो शक्तियां आपस में टकराती हैं, तो फिर मैं जो आपको बता रहा था कि समाज के लोग जिनके लिए कि उनका धर्म, उनकी आस्था, उनका संप्रदाय, उनका मत सब कुछ हुआ करता है, उनकी भावनाएं आहत हुआ करती हैं। और फिर बिश्नोई समाज तो वो समाज है जिसके लिए कि हिरन जैसे कमजोर प्राणी के लिए भी वो अपना सर्वस्व न्यौछावर कर सकते हैं, सर्वस्व कुर्बान कर सकते हैं। ऐसे धर्म के अंदर जब वर्चस्व की लड़ाई के लिए सब चलता है तो फिर पीड़ा तो होती है, टीस भी होती है। हमने अपने कई वीडियोस शेयर किए और हमारे जो व्यूवर्स हैं, जो हमारे दर्शक हैं, उन्होंने कमेंट्स भी काफ़ी किए हैं और उनके कई व्यूवर्स ऐसे हैं कि उनके कमेंट्स के अंदर वो दर्द छलकता है जो मैं आपको बता रहा हूं। ये तो आपको भले से पता है कि जो वर्चस्व की लड़ाई बिश्नोई समाज में चल रही है, हालांकि समय समय पर यह सामने आती रही। जो मैं आपको बता रहा था कि एक वर्ष पहले लगभग जब chaitna bishnoi की सभा सगाई हुई, हालांकि भव्य बिश्नोई की सगाई भी पहले गैर समाज में हुई थी और बाद में उनका रिश्ता परी बिश्नोई जो भारतीय प्रशासनिक सेवा के अधिकारी हैं उनके साथ हुआ, आईएएस अधिकारी के साथ में। लेकिन जो वर्चस्व की लड़ाई है वो इस समय पूरे चरम पर है और चरम पर शुरू हुई लगभग एक, लगभग एक सप्ताह पहले। वाकया सारा तब शुरू हुआ जब बिश्नोई महासभा के राष्ट्रीय अध्यक्ष Devendra Bidhiya Social मीडिया पर आए और उन्होंने सोशल मीडिया पर आकर के बताया कि रणधीर पनिहार जो भारतीय जनता पार्टी के विधायक हैं, kuldeepbishnoi के बहुत खासम खास हैं, आरोप लगाया कि रणधीर पनिहार ने उनको धमकी दी, हरियाणा भवन दिल्ली में बुला करके उनके साथ अभद्रता की, अभद्र व्यवहार किया, उनसे इस्तीफा लिखवाने तक की कोशिश की। इससे आगे बढ़ के फिर संत लालदास आते हैं, बिश्नोई समाज के संत हैं, वो इस सारे प्रकरण में रणधीर पनिहार के पीछे कहते हैं कि इनके पीछे kuldeepbishnoi हैं। और उसके बाद फिर अगला एपिसोड चलता है, अगले एपिसोड में आता है कि Devendra Bidhiya kuldeepbishnoi पर आरोप लगाते हैं 10 करोड़ रुपए मांगने का चुनाव के दौरान चंदे के लिए। और इस एपिसोड के अंदर, इस प्रकरण के अंदर देवेंद्र बुढ़िया बताते हैं कि जब वो पैसा नहीं दे पाए तो फिर उनको जवाब तलबी की गई, उनसे लिस्ट भी मांगी गई, जो लिस्ट भी उन्होंने दी। ये देवेंद्र बुढ़िया के आरोप हैं सारे, हम नहीं कह रहे, इस तमाम आप तमाम मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर जाकर देख सकते हैं। और फिर अगला स्टेप शुरू हुआ जब kuldeepbishnoi ने देवेंद्र बुढ़िया को हटा दिया राष्ट्रीय अध्यक्ष पद से और कह दिया क्योंकि संरक्षक होने के नाते उनके पास राइट्स हैं, वो हटा सकते हैं, लेकिन इसका भी विरोध हुआ बिश्नोई महासभा के अंदर। फिर 13 तारीख को पंचायत हुई, बैठक हुई मुक्तिधाम के अंदर।
और उस बैठक के अंदर, उस पंचायत के अंदर पांच प्रस्ताव पारित किए गए। वो जो पांच प्रस्ताव पारित हुए वो ये थे कि kuldeepbishnoi को संरक्षक पद से हटाना, kuldeepbishnoi से बिश्नोई रत्न का सम्मान वापस लेना, चौधरी भजनलाल परिवार का आगे हस्तक्षेप ना होना, संरक्षक से जो प्रधान तय करने की, प्रधान का चयन करने की वो शक्तियां वापस लेना और जो इलेक्शन प्रोसेस है वो महासभा के द्वारा किया जाना। ये सारे उसके अंदर प्रस्ताव पारित हुए। उसके बाद में kuldeepbishnoi के जो समर्थन के जो, हालांकि kuldeepbishnoi का अपना बयान नहीं था, उनके जो समर्थक की पोस्ट वायरल हुई उसके अंदर कहा गया कि देवेंद्र बुडिया को राइट ही नहीं है हटाने का। ये सब कुछ चल रहा है और इसलिए मैंने कहा ये सब चल रहा है वर्चस्व की लड़ाई के लिए। वर्चस्व की लड़ाई के लिए kuldeepbishnoi और देवेंद्र बुडिया ऐसा लगता है कि जैसे दोनों आमने सामने हैं और दोनों एक दूसरे के लिए उनका आप मैं मान मर्दन कहूं, उनका चरित्र हनन कहूं या उनकी सारी बातें उछालने में कहीं कोई पीछे नहीं रह रहा। किसी के पास राइट्स हैं, अधिकार हैं या नहीं है, उनका वो बेजा इस्तेमाल कर रहा है या उसको शक्तियां दी गई हैं, लेकिन प्रधान संरक्षक को हटा रहे हैं, संरक्षक को प्रधान को हट, प्रधान को हटा रहे हैं और इस सब के बीच में भावनाएं कई आहत हो रही हैं उस पंथ की, उस समाज की। वैसे दोस्तों, आप हमारी इस बात से कितना सहमत हैं? क्या वर्चस्व की लड़ाई के अंदर एक दूसरे को इसी प्रकार से नीचा दिखाए जाने के प्रयास किए जाते हैं? आपको क्या लगता है कि ये वर्चस्व की लड़ाई अभी और आगे कहां तक जाएगी? और आपको क्या लगता है कि क्या वर्चस्व की, यानी कि जो दो ये लोग हैं, दो शक्तियां हैं जो kuldeepbishnoi और देवेंद्र बुडिया, इनके वर्चस्व की लड़ाई में क्या समस्त बिश्नोई समाज आहत नहीं हो रहा? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.